गुड मॉर्निंग, जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? जबरदस्त, बिंदास एंड झक्कास। मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का Shashank Defence Academy YouTube channel पर हर दिन सुबह सात बजे इस प्रीमियम में स्वागत है। दोस्तों, यह बैच हमने उन बच्चों के लिए बनाया है जो बच्चे किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और वो Physics में कमज़ोर हों या फिर होशियार हों या फिर बच्चों किसी भी स्कोर अच्छा करना चाह रहे हो, तो उन सभी बच्चों के लिए ये हमने top 5000 question series start की है जो आप सभी के सामने है, जिसमें बच्चों मैं आप सभी को करा चुका हूं 35 मॉक टेस्ट और आज की क्लास में होने वाला है 36। बिना टाइम खराब किए सीधे हम क्वेश्चन पर उतरते हैं। आ जाओ बच्चों, पहला जो क्वेश्चन आ रहा है, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ रहा है। एक सेकंड बच्चों, यस आ चुका है। फर्स्ट क्वेश्चन बच्चों 851, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। फ्यूज वायर किस मिश्र धातु का बना होता है? क्या बात है, छोटा सा क्वेश्चन है, आप निकाल सकते हैं। क्या टिन का बना होता है, टंगस्टन का होता है, पारा का होता है, सीसा का होता है? यार कैसी बात कर रहे हो, सबको पता होगा ये टंगस्टन। किसका होता है बच्चों? टंगस्टन का होता है, याद करना। क्वेश्चन नंबर 852, सोडियम का वर्क फंक्शन 2.0 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अच्छा, कॉपर का वर्क फंक्शन जो दे रखा है 4.0 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, दोनों पर 4000 एंगस्ट्रॉम का प्रकाश गिराया जाए तो इलेक्ट्रॉन किससे बाहर आएंगे? वर्क फंक्शन किसे कहते हैं जानते हैं आप? वर्क फंक्शन किसी भी सेमीकंडक्टर का वह मिनिमम एनर्जी होती है जिससे अधिक प्रकाश की अधिक एनर्जी को गिराएंगे तो इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल लेता है वो। तो मैंने वर्क फंक्शन देखा, मतलब गिराई गई एनर्जी, एनर्जी चेक करते हैं हम। एनर्जी होती है बच्चों H C H H C nu या एच सी अपॉन लैम्डा। अगर एच सी अपॉन लैम्डा को देखें तो इसकी वैल्यू आती है 12400 और लैम्डा को लेना है एंगस्ट्रॉम में, और ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आती है बच्चों, पता होगी आपको। ये हो गया बच्चों 12400 बटे लैम्डा इन एंगस्ट्रॉम 4000, तीन जीरो से यहां पहुंच जाएगा, चार से काटोगे चार तीन बारह, चार पॉइंट एक, यानी तीन पॉइंट एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट। देखो बच्चों, इतनी एनर्जी का प्रकाश आप गिरा रहे हैं। अब सोडियम का जो वर्क फंक्शन है, सोडियम का है दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और बच्चों कॉपर का जो वर्क फंक्शन है वो है चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और आप गिरा रहे हैं प्रकाश इतने। इससे इलेक्ट्रॉन निकलने के लिए न्यूनतम दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी चाहिए और इससे निकलने के लिए चार की, लेकिन आप गिरा रहे हैं तीन पॉइंट एक, इससे तो इलेक्ट्रॉन नहीं निकलेंगे, इससे इलेक्ट्रॉन निकले, सोडियम से इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाएंगे। बढ़िया क्वेश्चन है ये, बहुत अच्छे क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। अगला क्वेश्चन बच्चों, कि सेमीकंडक्टर के लिए ऊर्जा अंतराल होता है, एनर्जी गैप सेमीकंडक्टर के लिए। देखो बच्चों जीरो होता है कंडक्टिव के लिए, ये होता है चालकों में बच्चों। किसमें होता है बच्चों? चालकों में यानी कंडक्टिव में। तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट से अधिक ये नॉन कंडक्टिव में होता है, अचालक में होता है, अचालकों में जिसे हम नॉन कंडक्टिव कहते हैं। और सेमीकंडक्टर में होता है 0.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बीच में। तो राइट आंसर सी, याद रखिएगा, एनर्जी गैप है ये। क्वेश्चन नंबर 854 बच्चों, उस बल का मान होगा जो नौ सौ नौ हजार न्यूटन मीटर की पावर से किसी वस्तु को 30 मीटर तक खींच लेता है। देखो बच्चों, कभी भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो यूनिट से ध्यान रखा करो। इसने कहा न्यूटन और मीटर, और ये इतने मीटर तक खींच लेता है, ये मीटर है वो लिखा हुआ। तो आप अगर यहां ध्यान रहे, फोर्स बराबर निकालना है तो ये 9000 न्यूटन मीटर बटे 30 मीटर, मीटर से मीटर कट गया और न्यूटन बच जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा तो आ जाएगा 300 न्यूटन। ऐसे बहुत से क्वेश्चन होते हैं बच्चों जो केवल और केवल यूनिट के हिसाब से खत्म हो जाते हैं, ठीक है, केवल यूनिट की हेल्प से। क्वेश्चन नंबर 855, 855, यदि माइनस चार कूलम आवेश को मूल बिंदु पर और प्लस चार कूलम को टू ए कॉमा जीरो पर व माइनस क्यू कूलम को ए कॉमा जीरो पर रखा जाए तो सत्य कथन है। क्वेश्चन में जो कहा है पहले वो काम कर लेना चाहिए, करिए वो काम फटाफट। माइनस चार कूलम ओरिजिन पे रखा है, ओरिजिन पे क्या रखा है बच्चों, यहां रखा है माइनस चार coulomb, minus four Q origin पे। टू ए कॉमा जीरो पर रखा है, टू ए कॉमा जीरो पर फोर क्यू रखा है, बहुत बढ़िया, ये जीरो कॉमा जीरो पर। अब बच्चे ए कॉमा जीरो पर, ए कॉमा जीरो, ये आ गया A comma zero, A comma zero पर रख दिया है माइनस का क्यू कूलम। तो बच्चों इन दोनों के बीच की डिस्टेंस तो आपको पता है ये ए है, लेकिन इन दोनों के बीच की डिस्टेंस बच्चों आपको पता है ये भी ए है। अब आपसे बोला है कि ये क्या दोनों बैलेंस रहेंगे, माइनस फोर क्यू बैलेंस में होगा, अगर माइनस फोर क्यू है तो फिर प्लस फोर क्यू होगा, या माइनस क्यू क्या बैलेंस में होगा। बच्चों माइनस माइनस इन दोनों के बीच में क्या होगा, रिपल्सन होगा, और इन दोनों के बीच में क्या होगा, अट्रैक्शन होगा। तो ये तो बैलेंस हो ही नहीं सकता, जैसे आप इसको छोड़ेंगे तो ये अट्रैक्शन की वजह से इधर आएगा, इसे रिपल्सन की वजह से, तो ये बैलेंस नहीं हो सकता। ये वाला क्वेश्चन तो गलत हो गया ऑप्शन। ऑल इक्विलिब्रियम मतलब यही नहीं है बच्चा बैलेंस, तो ये भी नहीं होगा, तो बच गया ऑप्शन ए। तो माइनस चार क्यू बैलेंस रहेगा क्योंकि इसकी तुलना बहुत हैवी है और इससे अट्रैक्शन है इसमें, इसलिए यह बैलेंस रहेगा, माइनस फोर क्यू भी रहेगा और प्लस फोर क्यू भी रहेगा। इसलिए ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो ध्यान से करना चाहिए आपको।
बिंदु पी पर चुंबकीय क्षेत्र बताओ। बताओ बच्चे, बिंदु पी पर मैग्नेट फ़ील्ड क्या होगा? हर बार आते हैं ऐसे क्वेश्चन, अच्छे क्वेश्चन होते हैं। इसकी हम ट्रिक लगाते हैं बच्चों, ट्रिक निकालते हैं मैग्नेट फ़ील्ड की। तो magnet field mu naught upon four pi I over R into theta, इसमें रेडियन में ये आ जाएगा mu naught over four pi I over R और थीटा थर्टी है, थर्टी को मैं ले सकता हूं पाई बाई सिक्स। बच्चों कैलकुलेशन करेंगे तो पाई से पाई कट जाएगा, ये आ जाएगा ऊपर म्यू नॉट आई ओवर छह चौक चौबीस आर, ये आएगा मैग्नेट फील्ड का वैल्यू। तो म्यू नॉट आई बटे चौबीस आर, म्यू नॉट आई बटे चौबीस आर. तो मेरे पास ये तो ऑप्शन गलत हो गए, ये दो ऑप्शन दे रखे। अब पूछा है अंदर या बाहर होगा। तो बच्चों मैग्नेट फील्ड निकालते समय ऐसे उंगली घुमाते हैं। जब हम उंगलियों को घुमा रहे हैं वायर की ओर, वायर में करंट की ओर, तो अंगूठा कहाँ आ रहा है? बाहर की ओर। तो मैग्नेट फील्ड कहाँ होगा? बाहर। और अगर करंट ऐसे बहता तो अंदर। अब इसमें कहाँ है? बाहर। तो राइट ऑप्शन बम्बई है बच्चों। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर ऐसे जा रहा है करंट तो ये होगा बाहर, और बच्चों करंट ऐसे जा रहा है तो ये बच्चों होगा अंदर। ये बच्चों ऐसे करना है। अगला क्वेश्चन बच्चों 857, बढ़िया क्वेश्चन है। 10 मीटर की ऊंचाई पर खड़ा व्यक्ति किसी बॉल को 5 मीटर पर सेकंड से ऊपर की ओर फेंकता है, बॉल कितने समय में पृथ्वी पर पहुंचेगी? बच्चे बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। Perpendicular motion, one dimension motion के अंदर ट्रिक नंबर तीसरे का क्वेश्चन है, क्लास में पढ़ाया जाता है। क्वेश्चन को समझें। क्वेश्चन ये दे रखा है कि एक व्यक्ति है जो कितने पर खड़ा है बच्चों? 10 मीटर पर खड़ा है। वो बॉल को ऊपर फेंककर पृथ्वी तक पहुंचने पर टाइम पूछ रहा। तो इसमें बच्चों ट्रिक पढ़ाई जाती है आपको। टी बराबर होता है v plus U upon G. यहां पर जो v होता है वो होता है अंडररूट के अंदर u square plus two G H. U मेरे को दे रखा है कितना है? 5 मीटर पर सेकेंड इनिशियल वेलोसिटी, तो पे हो जाएगा 25 और 2 प्लस टू जी दस और एच भी दस। तो बच्चों ये हो जाएगा अंडररूट के अंदर ये 200 और ये 25, तो ये हो जाएगा 225। 225 15 का स्क्वायर होता है।
तो मेरे पास टाइम आ जाएगा ये पंद्रह मीटर पर सेकेंड और यू आ रहा है मेरे पास फाइव अपॉन जी आ रहा है दस। तो बच्चों ये आ गया बीस बटे दस, तो आ जाएगा ये दो सेकेंड। ये शॉर्ट ट्रिक का जरिया है जी। आंसर भी बहुत जल्दी निकाला, कोई भी नियम नहीं, कोई कुछ नहीं। परपेंडिकुलर ऊपर की ओर फेंकता है ना तो यही लगता है। यहाँ यू क्वेश्चन में दे रखा है, जी आपको पता है, वी ऐसे निकाल, ये तरीका होता है बच्चों। अगला क्वेश्चन दे रखा है 858, 200 केजी के ऑब्जेक्ट को कितनी हाइट पर ले जाएं कि इसमें 9800 एनर्जी जूल भर जाए। तो सीधा सीधा है, पोटेंशियल एनर्जी का क्वेश्चन है, एमजीएच से एच आ जाएगा, एमजीएच लगाओगे एच आ जाएगा। पोटेंशियल एनर्जी एमजीएच, पोटेंशियल दे रखी है nine eight double zero, M दे रखा है बच्चों 200, जी दे रखा है 9.8 और एच आपको निकालना है। बरोबर बच्चों 200 से कट गया। अगर हम यहां देखें ये 98 और ये आ जाएगा 9.8 इंटू टू बराबर एच। बच्चों अगर मैं यहाँ ध्यान दूं तो 9.8 से ही कट जाएगा 10 बार, आपके पास आ जाएगा एच बराबर दस बटे दो, बोले तो 5 मीटर। तो राइट आंसर 5 मीटर। तो 5, अच्छा जी का मान 10 ले रखा है क्या? जी का मान 10 लिया होगा तो अप्रोक्स 4.9 आ जाएगा। एक ही बात है बच्चे, या अप्रोक्स बोल सकते हैं आप इसे 4.9 मीटर। जी का मान तुम 10 ले लोगे तो ऑटोमेटिक करेक्ट आ जाएगा 4.9 बच्चों। अगला क्वेश्चन 859, इतने हर्ट्ज आवृत्ति के प्रकाश की वेवलेंथ होगी। वेवलेंथ ऐसा क्वेश्चन है यार। हर्ट्ज फ्रिक्वेंसी, फ्रिक्वेंसी होता है सी अपॉन लैम्डा, तो लैम्डा बराबर आ जाएगा सी अपॉन म्यू। सी दे रखा है three cross ten to the power eight, mu दे रखा है eight point two cross ten to the power six. बच्चों यहां से कवर करेंगे तो ऊपर आ जाएगा 300 बटे एट पॉइंट टू। कैसे? ये कट जाएगा टेन टू द पावर दो बार, और ये 200 मतलब 100 और ये 300। 8 से काटोगे तो 8 चौक 32 होता है, तो 8 चौक 32 तो अप्रोक्स 36 आ जाएगा। अप्रोक्स क्या आ जाएगा? 30। क्या आ जाएगा? ये मीटर आ जाएगा बच्चे। ठीक है बच्चों, तो 36 के लमसम आएगा क्योंकि हमारे पास नीचे 2 भी है, समझ रहे हो। 36 से और कोई बेस्ट ऑप्शन नहीं है, तो 36 मीटर अप्रोक्स आ जाएगा। ऐसे कर सकते हो बच्चों इस क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन 860, यदि किसी वृत्त की त्रिज्या 6 सेंटीमीटर और रेडियस दे रखी है 6 सेंटीमीटर पर सेकंड, चेंज हो रही है, एरिया में चेंजिंग होगी। ऐसे क्वेश्चन में एरिया निकाल लो, एरिया का कर दो differentiation relative to time, automatic question खत्म। मैथ में भी आएंगे ऐसे क्वेश्चन, Physics में भी आते हैं। पिछली बार अभी Navy के Exam में भी मैथ में आया था क्वेश्चन। एरिया होता है सर्कल का पाई आर स्क्वायर बच्चों। मैं अगर इसका डिफ्रेंशिएशन करूं D A over D T, ये हो जाएगा टू पाई आर, और आर का हो जाएगा बच्चों D R over D T. तो टू पाई आर की वैल्यू मेरे पास दे रखी है सिक्स सेंटीमीटर, और D R over D T की कितनी वैल्यू दे रखी है बच्चों, सिक्स सेंटीमीटर पर सेकेंड। छत्तीस छत्तीस दूनी बहत्तर पाई क्या आ जाएगा ये सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकेंड, क्या आएगा क्वेश्चन। तो बहत्तर pi centimetre square per second Delhi. ऐसे क्वेश्चनों को ध्यान रखिएगा, इस तरीके से करते हैं बच्चों। क्वेश्चन 861 बच्चों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। प्रतिरोधों के संलग्न नेटवर्क में प्रत्येक प्रतिरोध स्मॉल आर ओम है, ए और बी के बीच में नेट रेजिस्टेंस बताना है। बहुत ही आराम से समझ के समझिएगा क्या दे रखा है। ये जो आपको डायग्राम दे रखा है ना, आर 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 आर, मतलब ये वन वन ओम दे रखा है, ए और बी के बीच में नेट रेजिस्टेंस। एक काम करो, इसको उठाओ और उठा के ऐसे कर लो तो ये व्हीटस्टोन बन जाएगा। क्या बन जाएगा? व्हीटस्टोन। अगर मैं इस स्ट्रक्चर को बनाना चाहूं तो ऐसे बना सकता हूं मित्रों। ये बीच में ये रही, ये वाली जो बीच में, ये देखो ये वाली जो है ये सी है, और बच्चों ये आ रहा है आपके पास ई, और ये आ गया बच्चों डी, और ये आ गया बच्चों ई एफ। अब आप गौर दे लीजिए आप आराम से, इसके बीच में एक ओम, एक ओम, एक ओम, एक ओम है, आर ओम है, आर ओम है, तो ये सब आ रहे हैं, यहाँ भी आ रहे हैं, यहाँ भी आ रहे हैं, यहाँ भी आ रहे हैं, यहाँ भी। तो व्हीटस्टोन का ये किसमें होता है? सीरीज में। सीरीज में आ जाएगा इसका टू आर, ये भी किसमें होगा? सीरीज में, ये भी टू आर, और ये पैरेलल में होगा, और पैरेलल में जो आंसर आ जाता है इन दोनों का आधा यानी आर आ जाता है। ए और बी के बीच में नेट रेजिस्टेंस आर ही आएगा बच्चे, क्योंकि ये व्हीटस्टोन है, देखने में आपको वो ट्रायंगल सा लग रहा है क्योंकि उसमें उठा के रख दिया, वहां से, यहां से उठाकर यहां अंदर ही फंसा दिया है। ठीक है बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों 862, 1 केजी और 4 केजी के दो ब्लॉक हैं, इनके मास इक्वल है बच्चों। बढ़िया क्वेश्चन है। मास क्या दे रखा है? इक्वल। काइनेटिक एनर्जी जो समान, मास समान गतिज ऊर्जा से, अच्छा मास नहीं इक्वल, मास तो दे रखा है, सेम काइनेटिक एनर्जी से मोशन कर रहे हैं, उनके मोमेंटम का रेशियो बताना है। बढ़िया क्वेश्चन है। आप जानते हैं काइनेटिक एनर्जी जो होती है वो होती है P square upon two M.
अब इसने काइनेटिक एनर्जी बराबर दे रखी है, एनर्जी ई वन बराबर के वन बराबर के टू, ये आ जाएगा पी वन स्क्वायर बटे टू एम वन बराबर पी टू स्क्वायर बटे टू एम टू, टू से टू कट जाएगा, यहां से आ जाएगा पी वन बटे पी टू का होल स्क्वायर बराबर क्या आ रहा है मेरे भाइयों, एम वन बटे एम टू। मास कितना दे रखा है, वन के जी बटे फोर के जी, इसको मैं लिख सकता हूँ वन बाई टू का होल स्क्वायर। बहुत साइड से स्क्वायर हटा दो कि आपका आंसर आ जाएगा वन रेशियो, ये रहा आंसर। रेखीय संवेगों के परमाणु का अनुपात आ गया जी, momentum ratio one ratio two. Next question आठ सौ तिरसठ, साधारण दृष्टि के लिए खगोलीय दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता सामान्य अर्थों में होती है, यानी कि मैग्निफिकेशन पावर निकालनी है सिंपल टेलीस्कोप की। जो टेलीस्कोप होता है वो ये होता है जी, यहाँ पे आपका नेत्र लगा होता है जी, और यहां से आप इन्फाइनाइट पे ऑब्जेक्ट को देखते हैं। जब इमेज जो है इन्फिनिटी पर बनती है ना, तो मैग्निफिकेशन पावर का फॉर्मूला आता है minus F upon F E, ये मेरा। और यदि 25 सेंटीमीटर पर बने, यदि इमेज कहां बने 25 सेंटीमीटर पर, तो मैग्निफिकेशन पावर का फॉर्मूला आता है minus F O upon F E और one plus F E upon D, ये लगता है बच्चों। तो आपको वो वाला पूछा है तो minus F upon F E. बढ़िया क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। ये लेंथ होती है F O plus F E length होती है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित चित्र में लेंस दो विभिन्न पदार्थों से बना है, एक बिंदु वस्तु अक्ष पर रखी जाती है तो इसके कितने प्रतिबिंब बनेंगे? बढ़िया क्वेश्चन है। अलग अलग मेटल से बनाया गया है, इसका रिफ्लेक्टिव इंडेक्स अलग है एन वन और इसका रिफ्लेक्टिव इंडेक्स है एन टू। तो इमेज इसके द्वारा यहां बनेगा तो इसके द्वारा यहां बनेगा, इसकी दो इमेज बनेंगी। क्या बनेंगी? दो। क्योंकि प्रकाश जब अलग अलग रिफ्लेक्टिव इंडेक्स के मीडियम से बाहर आएगा तो अलग अलग प्रकार का डेविएशन होगा। कि जो डेल्टा पढ़ते हैं आप, वो पढ़ते हैं N minus one into पढ़ते हैं प्रिज्म में, तो यही डेल्टा है, इस वजह से इसका अलग अलग रहेगा, तो इमेज दो बनेगी, दो मीडियम है। तो अगला, निम्नलिखित विद्युत परिपथ में बिंदु ए और बी के बीच में पोटेंशियल बताना है बच्चों। ए और बी के बीच में पोटेंशियल, बढ़िया क्वेश्चन है। अब इसमें सबसे पहले आपको ये देखना होगा कि करंट क्या दे रखा है। तो करंट आपके पास रेजिस्टेंस दे रखा है, बढ़िया बात है, लेकिन करंट के बारे में कुछ नहीं कहा। जब करंट के बारे में कुछ नहीं कहा, करंट के बारे में के बारे में कुछ नहीं कहा, कुछ नहीं कहा। ठीक है बच्चों, तो ये जो सेल है ना, ये पूरा ईएमएफ होगा, तो ये इंटरनल रेजिस्टेंस होगा। क्या होगा ये? इंटरनल रेजिस्टेंस। बस उसने पोटेंशियल पूछा है। सेल दोनों एक दूसरे के साथ कैसे जुड़े हुए हैं? ऐसे जुड़े हुए। और ये कैसा कॉम्बिनेशन होता है मित्रों? ये होता है पैरेलल कॉम्बिनेशन। और पैरेलल कॉम्बिनेशन में अगर हम पोटेंशियल वी नेट निकालते हैं तो ये निकलता है एवरेज। याद रखो, सीरीज में सीधे जुड़ जाता है, तो निकलेगा दो प्लस दो बटे दो, बोले तो दो वोल्ट ही आएगा। तीन होते तो अपॉन तीन हो जाता, सबको जोड़कर। तो मेरे पास आंसर आ गया दो वोल्ट। बढ़िया क्वेश्चन रहा बच्चों। अगला क्वेश्चन, अपोजिट जुड़ते तो कट जाते। ट्रांजिस्टर क्या है? एक चालक है, गलत। एक सेमीकंडक्टर है, हाँ आगे देखते हैं इससे बेस्ट है क्या। एक अचालक है, गलत। तापीय वाल्व है, गलत। ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत, एक ही ऑप्शन है। ट्रांजिस्टर एक सेमीकंडक्टर है जो कि पी एन पी या एन पी एन से मिलकर बना होता है। दो प्रकार के डायोडों से मिलकर बना होता है। अगला 867, हीरे के चमक का प्रमुख कारण बताओ जी। मेन कारण बताना है, मेन मुख्य कारण तो बहुत हो जाते हैं हर चीज के, लेकिन आपको मुख्य कारण बताना है। क्या बताना है मेरे भाइयों? मुख्य कारण। मुख्य कारण को समझिएगा। बताइए, हीरे के चमकने का मुख्य कारण। हीरा जो होता है बच्चों, उसमें होता है पूर्ण परावर्तन, टोटली रिफ्लेक्शन। परावर्तन होता है, अपवर्तन, विसरण, पूर्ण परावर्तन होता है टोटली 100%, इसलिए हीरा चमक। अगला, प्रकाश के किस रंग के लिए तरंगदैर्ध्य अधिकतम होता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन। किस रंग के लिए वेवलेंथ अधिकतम होता है, यह है क्वेश्चन। देखो बच्चों, हर जगह लाल रंग हमेशा ज्यादा रहेगा, डेविएशन और रिफ्लेक्टिव इंडेक्स को। एक तो बच्चों डेल्टा रेड का कम रहेगा वॉलेट की तुलना में, और एक बच्चों रिफ्लेक्टिव इंडेक्स रेड का कम होता है वॉलेट की। अन्य सभी में, अन्य में रेड बड़ा होता है वॉलेट से, याद रखो। यहाँ तक कि वेवलेंथ भी रेड की ज़्यादा होती है वॉलेट की तुलना, इसलिए आ जाएगा रेड कलर। बढ़िया क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन। एक मनुष्य सीधी सड़क पर दस root three kilometre per hour के वेग से जा रहा है तथा पानी ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर, बड़ा जो बोल रहा है चित्र बना लेना, बरस रहा है। मनुष्य को वर्षा से बचने के लिए किस एंगल पर छतरा, मतलब एंगल बताना है बस, कुछ भी नहीं है, क्वेश्चन सिंपल है। जा कितने से रहा है?
बारिश परपेंडिकुलर ऐसे, परपेंडिकुलर 10 से 10 किलोमीटर पर आवर, तो तभी जाके बारिश रुकेगी। तो आपको ये एंगल बताना है थीटा। यहाँ पे अगर हम टेन थीटा लगाएँ, परपेंडिकुलर ओवर बेस, ये हो जाएगा वन अपॉइंट रूट थ्री, तो थीटा हो जाएगा पैरेलल से 30 डिग्री। तो 60 फ्रॉम वर्टिकल, 60 फ्रॉम हॉरिजेंटल, 30 फ्रॉम वर्टिकल या नन ऑफ दिस। ये क्वेश्चन आपसे ऑप्शन में दे रखा है। बताओ बच्चों, थीटा आ गया बिल्कुल। अब आपके पास ऑप्शन भी दे रखे हैं, उसी के अनुसार आपको आंसर देना है, ठीक है। वर्टिकल का मतलब क्या होता है? लंबवत। वर्टिकल का मतलब अगर कोई बच्चे को समझ में नहीं आए, लंबवत। हॉरिजॉन्टल क्षैतिज को बोलते हैं बच्चों, ये भी लंबवत हो गया। तो ये हमारे पास एंगल ऐसे रख रहा है, ये था 30, तो लंबवत से 60, बिल्कुल सही। ठीक बच्चों, यह क्वेश्चन। अगला, यदि दिए गए परिपथ में व्यय शक्ति 150 वाट है तो रेजिस्टेंस आर का मान बताना। बहुत बढ़िया, रेजिस्टेंस आर की वैल्यू बतानी है। पावर जो होती है ना बच्चों, पावर वो होती है वी स्क्वायर अपॉन आर होती है। यहाँ पे आर तो एक साइड में ले लो, तो ये वी स्क्वायर अपॉन पी कर लो। वी स्क्वायर आपको 15 दे रखा है तो 15 का स्क्वायर, और पावर वाट दे रखी है 150, ये हो जाएगा 225, 15 का स्क्वायर और ये 150। तो ये रेजिस्टेंस आर नेट दे रखा है, ये, ये 25 से काट दोगे तो 25 नुम्मा और 25 इक्के, 3 से काट दोगे तो बच्चों 3 तुर्का, और ये, ये आर नेट यहाँ से निकालोगे तो ये आ जाएगा आपके पास टू आर बटे आर प्लस टू, पैरेलल कॉम्बिनेशन में ये आर नेट आ जाएगा। तो आपके पास आ गया टू आर बटे आर प्लस टू बराबर आर नेट की वैल्यू आ रही है तीन बटे दो। मल्टीप्लाई कर दो बच्चों, चार आर बराबर थ्री आर प्लस सिक्स, ये हो जाएगा आर बराबर सिक्स ओम बच्चों, आर बराबर सिक्स ओम बम्बई।
सिंपल क्वेश्चन और अच्छा भी क्वेश्चन है ये, ध्यान रखना। 871 60 केजी का एक व्यक्ति 940 केजी के लिफ्ट के अंदर है। अच्छा इसका मतलब टोटल कितना हो गया उसका? एक हजार। नियंत्रण पहलम पर बटन दबाता है तब लिफ्ट एक मीटर पर सेकंड स्क्वायर के एक्सेलेरेशन से ऊपर जा रही है, तो लिफ्ट पर डोरी में तनाव। तो बच्चों ये लिफ्ट है, ऊपर ये एक्सेलेरेशन से जा रही है, तो ये एम है plus capital M, capital M lift का। बच्चों एक्सेलेरेशन टेंशन जो हो जाती है वो हो जाती है M net into G plus A. जब हम ऊपर जाते हैं, एम नेट कितना है 940 और 60, 1000। जी कितना दे रखा है आपके पास, वन ले लेते हैं, वन जी दे, दस दे रखा है और ए दे रखा है वन, तो मेरे पास आ गया ग्यारह ट्रिपल जीरो न्यूटन, ग्यारह ट्रिपल जीरो न्यूटन। ऐसे क्वेश्चन आते हैं बच्चों लिफ्ट वाले, नीचे जाती तो माइनस आ जाता। आठ सौ बहत्तर, एक प्रकाश किरण ए और बी एक प्रकाशीय उपकरण सी पर गिरती है, सी और डी से निकलती है, तो लाइट रेज क्या हो रही है बच्चों, ऐसे बिखर रही है, और बिखरने वाला कौन होता है बच्चों, कॉन्केव लेंस होता है। मिरर तो हो ही नहीं सकता ना बच्चे, क्योंकि प्रकाश किरण बाहर आ गई। अगला, कौन सदिश नहीं है? वेलोसिटी वेक्टर है, एक्सेलेरेशन वेक्टर है, फोर्स वेक्टर है, एनर्जी वेक्टर नहीं है, तो इसलिए दिल्ली वेक्टर नहीं है। प्रकाश का रंग निर्धारित होता है उसके वेवलेंथ से, याद कर लो, रंग की बात करें या वेवलेंथ की, एक ही चीज याद कर लेना, ये क्वेश्चन ध्यान रखना। विद्युत धारा उत्पन्न होती है, बताओ किस चीज से करंट उत्पन्न होता है? डायनेमो से, ट्रांजिस्टर नहीं करता, डायोड नहीं करता, डायोड मोटर नहीं करती, कौन करता है? डायनेमो, डायनेमो जनरेटर से। ये था दोस्तों आपका बड़ा प्यारा सा मॉक टेस्ट, 25 क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो गए। मिलते हैं आपसे अगले दिन यानी कल नई मॉक टेस्ट एक नई शुरुआत के साथ 876 से 900 क्वेश्चन होते। ये हमारा Session लंबे समय तक चलता रहेगा। आप सभी अगर आप में से कोई भी बच्चा अगर कंपटीशन की तैयारी करना चाहता है, ऑफलाइन बैच लेना चाहता है, तो ज्वाइन करें Shashank Defence Academy, front of ASM polytechnic college, near of BSc engineering college. जय हिंद दोस्तों।